है construct a triangle A B C in which A B equal to seven centimetre, angle A equal to 45 degree and C equal to 75 degree. कह रहा है कि एक ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करनी है जिसमें ए बी सेवन सेंटीमीटर हो, एंगल ए जो 45 डिग्री हो, सी 75 हो। ठीक है, तो देखिए कैसे करेंगे। तो यहाँ देखिए सबसे पहले इसको और शिफ्ट कर देता हूँ और पेपर ले लेता हूँ आप लोगों के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो देखिए सबसे पहले रफ स्केच। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, कौन सा है टेन नंबर नो। तो देखिए टेन नंबर में ए बी है ना, दिया ना टेन नंबर, हाँ ए बी, ए बी या सेवन सेंटीमीटर, ए ए बी सेवन सेंटीमीटर। तो ए पे एंगल कितना है, ए पे एंगल 45 मान लेते हैं, यहाँ पे 45 है। तो यहाँ बी पर सी कहीं इधर आएगा तो सी का पता ही नहीं है कहाँ पे यहाँ पे आएगा, तो बी एंगल कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो देखिए ये ट्रायंगल होता है, ट्रायंगल तो जानते हैं। तो हम जानते हैं कि ट्रायंगल की एक प्रॉपर्टी होती है कि ट्रायंगल के सभी एंगल का सम कितना होता है, 180 होता है, ये आप जानते हैं। Sum of the angles, sum of the angles of the triangle, triangle कितना होता है, 180 होता है। तो देखिए एंगल मान लेते हैं angle A plus angle B plus angle C equal to 180। हमको बी फाइंड आउट करना है, तो एंगल ए दिया है और एंगल सी दिया है, एंगल ए दिया है 45 दिया है, एंगल सी दिया है वह कितना दिया है, एंगल सी 75 दिया है। तो देखिए एंगल ए कितना 45, बी को फाइंड आउट करना है, बी हो गया, सी कितना दिया है 75 इक्वल टू 180। तो 45 पाँच पाँच दस सात चार ग्यारह एक बारह एक सौ बीस से बीस है ना, सात चार ग्यारह ठीक है बीस, plus angle B equal to 180। ठीक है, angle B, angle B equal to 180 minus 120, तो 180 में से 120 गया 60, इसका मतलब एंगल बी पे 60 होगा, एंगल बी पे 60 होगा। तो यहाँ पे कहीं यहाँ पे 60 होगा। ठीक है, तो अब चलते हैं, हमारा ए मिल गया, बी मिल गया, सी, तो यहाँ पे कितना एंगल है 75 डिग्री है। तो चलो कंस्ट्रक्ट करते हैं, और कुछ नहीं बोला है जी इसमें, नहीं नहीं कुछ बोला है। तो 10 नंबर के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले स्केल लेंगे और 7 सेंटीमीटर का एक लाइन ड्रॉ करेंगे। ठीक है, तो देखिए तो यहाँ पे 7 सेंटीमीटर का, 7 सेंटीमीटर का एक लाइन, तो देखिए सेवन सेंटीमीटर का, ठीक है, सेवन सेंटीमीटर लाइन ले लिया। अब हमें जो होता है ये ए मिल गया और ये हमारा बी मिल गया, ये सेवन सेंटीमीटर हो गया। अब क्या करेंगे, ए पे 45 डिग्री और बी पे 60 डिग्री, तो कंपास लेंगे और यहाँ पे क्या करेंगे 45, तो 45 ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले 90 करेंगे। तो देखिए, तो ए को सेंटर लेंगे और सेंटर लेके एक आर कट करेंगे, ठीक है, आर कट कर, देखिए तो क्या करेंगे, देखिए ए को सेंटर लेके एक आर कट कर दिया, कर किया ना, किया। अब क्या करेंगे, जो ये आर्क जो है ना जहां पे इंटरसेक्ट हुआ यहाँ पे हुआ, तो इसको अब सेंटर लेके फिर से अगेन एक आर कट करेंगे, तो 60 डिग्री एक और करेंगे तो 120 डिग्री, 120 डिग्री हो गया। लेकिन हमें ना 60 चाहिए ना 120 चाहिए, तो हमें चाहिए तो कितना, हमें चाहिए बस 90। 90 नहीं चाहिए, क्यों 90 के लिए हमें तो कंस्ट्रक्ट कर 45 को कंस्ट्रक्ट करने के लिए 90 की जरूरत है, इसलिए कंस्ट्रक्ट कर रहा हूं जी, ठीक है। तो देखिए 60 यहां तक हो गया, अगर इस 60 का हाफ कर दे कितना हो गया 30, तो 60 प्लस 30 90, इसका मतलब इस एंगल को बाइसेक्ट करनी है। तो इसके लिए बाइसेक्ट करने के लिए क्या करेंगे, इस दोनों जो पॉइंट को सेंटर लेंगे, that means इस पॉइंट को, इस पॉइंट को और इस पॉइंट को सेंटर लेके एक ऊपर की तरह आर कट करेंगे, ठीक है, आर कट करेंगे, यहां पे एक आर कट करेंगे, कट कट कर दिया। अब देखिए अब जो है स्केल लेंगे और इसको ज्वाइन कर देंगे, ज्वाइन कर दिया। अब देखिए यहां पे अब हमारा ये एंगल हो गया, हुआ ना एंगल, तो इसको सेंटर लेके और इसको सेंटर लेके एक इधर आर काट करेंगे, क्योंकि 90 डिग्री टोटल एंगल है, लेकिन हमें 90 चाहिए नहीं, हमें चाहिए कितना, हमें चाहिए बस 45। तो क्या करेंगे, इस एंगल को बाइसेक्ट करेंगे, तो अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग एक रेडियस सेटअप करेंगे और कहीं इधर कट करेंगे, ठीक है, इधर एक रेडियस कट करेंगे, ठीक है, और इसको फिर से इस सेंटर लेंगे जहां पे परपेंडिकुलर लाइन है, 90 डिग्री का लाइन है, उसको फिर से यहां पे लेके एक आर कट करेंगे, कर दिया। अब ये दोनों यहां पे इंटरसेक्ट हुआ, तो अब इस पॉइंट को और इस पॉइंट को, ए पॉइंट को ज्वाइन करेंगे, तो ज्वाइन करेंगे और इसको आगे की तरह एक्सटेंड करेंगे, एक्सटेंड करें, क्या पता कहां तक जाए, कोई ठीक थोड़े है। अब उसके बाद बी पे कितना चाहिए, 60 चाहिए, तो बी पे 60 के लिए क्या करेंगे, फिर कंपास लेंगे और कंपास पे एक बी को सेंटर लेके एक आर कट करेंगे, ठीक है, और जहां पे एक आर्क जो इस लाइन कट किया है उसको सेंटर लेके फिर एक आर्क कट करेंगे, तो यहां पे आर्क कट हुआ, इसका मतलब जो है इसको जो है सेंटर मान के इस पॉइंट को और इस पॉइंट को दोनों को ज्वाइन करेंगे एक लाइन से, तो देखेंगे कि दोनों पॉइंट कहीं यहाँ पे कट हुआ है, ठीक है। तो यह हमारा क्या हो गया, सी हो गया। तो यह कितना है, देखिए यह 45 हो गया, यह हमारा 60 हो गया और यह कितना होगा 75, ठीक है, 75 दिया होगा, ठीक है। अब इसको पेन से बना देता हूँ ताकि आपको विजिबल हो, अच्छे से दिखाई दे, लेकिन आप पेंसिल से बनाइएगा, आप पेन का यूज मत कीजिए, नहीं तो नंबर नहीं मिल पाएंगे, ठीक है। तो ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।